Current affairs के अगले टॉपिक के अंतर्गत भारतीय प्रधानमंत्री जी की कुछ यात्राओं पे चर्चा करेंगे आज। अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़े हुए current affairs को पढ़ेंगे। वैसे ये मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन अब काफ़ी सारा current affairs आप रिवाइज होता हुआ भी देख रहे होंगे। आप में से जो बच्चे रेगुलर रहे हैं तो आपने पाया होगा कि कुछ current affairs मैंने पहले भी पढ़ा रखे हैं और ये समय के साथ मैं रिवाइज भी करवाता जा रहा हूँ। जहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये इंपॉर्टेंट हो सकता है उसे मैं रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है। तो भारत के प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी की फ्रांस की यात्रा हुई थी और 13 जुलाई से लेकर 14 जुलाई तक दो दिन की ये यात्रा थी। अब ये एक बहुत विशेष अवसर पर यात्रा हुई थी, 2023 की बात है। पिछले डेढ़ साल के current affairs को मैं लेकर यहाँ पे चल रहा हूँ, तो इसलिए आप देखेंगे रैंडम आपके पास टॉपिक आएंगे यहाँ पे। तो 13 से 14 जुलाई फ्रांस की यात्रा पर रहे, 13 जुलाई को पहुंचे यहाँ पर, ठीक है। और भारत जो है फ्रांस के साथ जो है अपनी रणनीतिक साझेदारी के 25 वर्ष पूरे कर रहा है 2023 में। 25 साल पूरे हो चुके हैं हमारे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के दोनों देशों को लेकर के। तो एक तो एक बहुत ये विशेष मौका था और दूसरा मौका और भी बहुत खास था, वेस्टिल डे था वहां पर। वेस्टिल डे जिस तरीके से हमारे देश में गणतंत्र दिवस हम मनाते हैं या स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, उसी तरीके से फ्रांस के लिए वेस्टिल डे बहुत खास है। वेस्टिल डे जो है वहां पे खास इसलिए है, हर 14 जुलाई को वेस्टिल डे मनाया जाता है। वेस्टिल डे पर ही फ्रांस की क्रांति हुई थी। जो फ्रांस की क्रांति है उसमें बास्तील का किला गिराया गया था। फ्रांस की क्रांति एक राष्ट्र निरंकुश राजतंत्रात्मक संरचना को तोड़ दिया गया था। समानता बंधुता पर आधारित जो है फ्रांसीसी क्रांति 1789 को हुई थी। तो ये डेट आपकी 14 जुलाई की ही थी। 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को फ्रांस की क्रांति हुई थी। उसमें बस्तील के किला को गिरा दिया गया था, है ना। और वहां के जो निरंकुश राजतंत्रात्मक व्यवस्था है उसको तोड़ करके कुलीन तंत्रात्मक व्यवस्था को जो है नया रूप देने की बात की गई थी। फिर इसके बाद वहां पे नेपोलियन का जन्म होता है। वो सब चीजें विश्व के इतिहास में आप लोग पढ़ते हैं पूरे घटनाक्रम को। तो भारत और फ्रांस की रणनीतिक साझेदारी के टोटल जो है कितने वर्ष पूरे हो रहे हैं? भारत और फ्रांस की रणनीतिक साझेदारी के कितने वर्ष पूरे हो रहे हैं? 25 वर्ष पूरे हो रहे हैं। और साथ ही 14 जुलाई 2023 को क्या था? वेस्टिल डे था। अभी जैसे इस बार के गणतंत्र दिवस में 2024 में हमने फ्रांस के राष्ट्रपति को अपना मुख्य अतिथि बनाया था, उसी तरीके से भारत के प्रधानमंत्री जी वेस्टिल डे पर जो वहां पर कार्यक्रम था, समारोह था, उसके जो है मुख्य अतिथि बनकर के भी गए थे। वेस्टिल डे परेड समारोह होता है, जैसे हमारे यहाँ गणतंत्र दिवस परेड होती है वैसे ही वहां पर वेस्टिल डे परेड समारोह होता है। तो प्रधानमंत्री जी जो है उसके मुख्य अतिथि थे, चीफ गेस्ट थे। और जो हमारे यहाँ गणतंत्र दिवस हुआ है उसके चीफ गेस्ट आपके इमैनुअल मैक्रोन थे, ठीक है। तो राष्ट्रपति मैक्रो जो है आ, ये आ, वहां के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आ, फ्रांस की जो प्रधानमंत्री हैं एलिसाबेथ बोर्न, उनसे भी मुलाकात प्रधानमंत्री जी ने की थी। एलिसाबेथ बोर्न से भी मुलाकात की थी। और देखिए हमारे अब घनिष्ठ सहयोगियों में से कोई देश एक है तो फ्रांस है। फ्रांस के साथ बहुत पुराने संबंध है, औपनिवेशिक काल में भी फ्रांस भारत आया था और फ्रांस ने हमेशा जो है भारत का सहयोग किया। एक परमानेंट फाइव भी कंट्री है, पी फाइव कंट्री भी है। तो फ्रांस की प्रधानमंत्री एलिसा बोर्न के साथ मुलाकात हुई थी। फ्रांस की जो संसद है उसके अध्यक्ष हैं गेरार्ड लार्चर, उससे भी प्रधानमंत्री जी ने मुलाकात की थी, तो उनसे भी मुलाकात हुई। और साथ में 14 जुलाई को जो है प्रतिनिधि स्तर की वार्तालाप भी भारत के प्रधानमंत्री और फ्रांस के राष्ट्रपति के साथ में हुई थी। तो ये आप सभी को ध्यान में रखना होगा। और ये वार्ता जो भी होगी आपसी सहयोग को बढ़ाने के लिए होगी, विभिन्न क्षेत्रों पर एक दूसरे के सहयोग को और बेहतर करने को लेकर होगी, एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने की बात होगी, रक्षा के क्षेत्र की बात होगी, विज्ञान प्रौद्योगिकी के क्षेत्र की बात होगी, व्यापार की बात होगी, निवेश की बात होगी, आमतौर पे कॉमन होता है, अंतरिक्ष की बात होगी, जलवायु परिवर्तन की बात होगी, असैन्य जो है नाभिकीय प्रयोग की बात होगी। तो ये सभी मुद्दों पर हमारी फ्रांस के साथ वार्तालाप भी हुई इस अवधि में। और इसमें एक भारत फ्रांस रणनीतिक भागीदारी के लिए एक भावी दस्तावेज भी जारी किया गया जिसका नाम था हॉरिजन दो हज़ार सैंतालीस। ये भारत और फ्रांस के आने वाले भविष्य में कैसे हमारी रणनीतिक साझेदारी होगी उसको लेकर एक दस्तावेज भी जारी किया गया जिसका नाम था हॉरिजन दो हज़ार सैंतालीस। दो हज़ार सैंतालीस तक भारत और फ्रांस की क्या प्रतिबद्धताएं हैं, तो इस दस्तावेज को भी स्वीकार किया है, ठीक है। सबसे पहली बात जो मैंने आपको बताया, वेस्टिल डे परेड जो थी उस परेड के चीफ गेस्ट के तौर पे हमारे प्रधानमंत्री जी इस समारोह पर सम्मिलित हुए थे। सिर्फ भारत के प्रधानमंत्री सम्मिलित नहीं हुए थे, भारतीय वायुसेना भी यहां से जो है और तीनों सेनाओं के 24 लगभग टोटल 241 सदस्य भी गए थे। मतलब कि <coughs> भारत के प्रधानमंत्री के साथ भारत की तीनों सेनाएं भी गई थी, तीनों सेनाएं उस परेड में सम्मिलित हुई थी। वायुसेना 241 सदस्य गए थे इसमें टोटल, ठीक है। हमारी तीनों सेनाएं भी यहाँ पे सम्मिलित हुई थी। इनकी जो है सदस्य वायुसेना के विमान भी इसमें सम्मिलित हुए थे, साथ ही तीनों सेनाएं भी वहां पे परेड दिवस का हिस्सा बनी थी। जैसे इस बार आपने देखा होगा राफेल हमने लिया है, तो राफेल जो है गणतंत्र दिवस समारोह पे आपने देखा होगा। और साथ ही फ्रांस का जो है एक, तो ये हमेशा होता रहता है, समय समय पर ये चीजें आपस में होती रहती हैं। तो फ्रांस का एक राष्ट्रीय दिवस है, राष्ट्रीय पर्व के तौर पे वेस्टिल डे को वहां पे मनाया जाता है। और वेस्टिल डे पर, वेस्टिल एक जेल थी आपकी, वहां पर लोगों ने धावा बोल दिया था और जिन लोगों को वहां की सरकार के द्वारा, निरंकुश सरकार के द्वारा पकड़ा गया था, उन सबको वहां से छुड़वाया गया था। तो ये एक चीज तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है।
अब इसी बीच में एक घटना और घटती है। भारत के प्रधानमंत्री को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से भी सम्मानित किया जाता है। भारत के प्रधानमंत्री को सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया जाता है फ्रांस का, और ये पहले प्रधानमंत्री बने। वहां का एक पुरस्कार है the Grand Cross of the Legion of the Honour, ठीक है, the Grand Cross of the Legion of the Honour, ठीक है, Grand Cross, the Grand Cross, cross, ठीक है, द ग्रैंड क्रॉस, आप इतना याद कर लीजिए, of the Legion of Honour, of the Legion of Honour. पहले प्रधानमंत्री हैं जिनको ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है। फ्रांस सरकार ने ये पुरस्कार दिया है। जैसे हमारे यहाँ पे सर्वोच्च पुरस्कार आपका जो है शांति पुरस्कार होते हैं या फिर भारत रत्न पुरस्कार होते हैं, वैसे ही वहां का सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार है the Grand Cross of the Legion of the Honour, ठीक है। ये सिविलियन और सैनिक दोनों क्षेत्र में, डिफेंस क्षेत्र में सबसे बड़ा पुरस्कार है जो देश के प्रधानमंत्री जी को दिया गया, ठीक है। तो एक तो ये ध्यान रखिएगा। साथ ही अब भारत और फ्रांस मिलकर के स्कॉर्पियन पनडुब्बी भी बना रहे हैं, तो उस पर भी साइन किए गए, उस पर भी बातचीत हुई। भारत जो है रक्षा सहयोगों को और बढ़ाना चाहता है और भारत अपना जो डीआरडीओ का एक ऑफिस है, तकनीकी कार्यालय है, वो पेरिस में खोलने की बात हुई है इसमें कि भारत डीआरडीओ का एक कार्यालय कहां पर खोलेगा, पेरिस में खोलेगा। और फ्रांस की एक कंपनी है जिसका नाम है टोटल कंपनी और भारत की एक कंपनी है इंडियन ऑयल। तो इंडियन ऑयल और टोटल कंपनी के बीच में एलएनजी के आयात को लेकर के एक समझौता हुआ है। जो आपकी लिक्विड नेचुरल गैस होती है, एलएनजी होती है, उसको लेकर के भी समझौता किया गया है। साथ ही दोनों दे, दोनों देश मिल करके पृथ्वी और महासागर के तापमान पर नजर रखने के लिए, क्लाइमेट चेंज को ध्यान में रखने के लिए, उस पर अध्ययन करने के लिए, रिसर्च करने के लिए, पृथ्वी पर अवलोकन करने के लिए एक बड़ा अंतरिक्ष कार्यक्रम कर रहे हैं। एक उपग्रह बना रहे हैं तृष्णा। दोनों देश मिलकर के तृष्णा उपग्रह बना रहे हैं। कौन सा बना रहे हैं? तृष्णा। तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए, पृथ्वी पे अवलोकन करने के लिए आपका ये उपग्रह बनाया जा रहा है तृष्णा। ये दोनों देश मिलकर के बना रहे हैं। साथ ही देखिए, भारत की एक कंपनी है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, है ना, ये आपका जो है, जो इसरो है उसी का ही एक हिस्सा है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, और फ्रांस की एक कंपनी है एरियन स्पेस। इन दोनों के बीच में वाणिज्यिक जितनी भी आपकी उड़ानें होंगी उनके लिए भी आपस में एक हस्ताक्षर हुआ है कि हम कई उपग्रह एक दूसरे के छोड़ेंगे, तो उसको लेकर के भी हस्ताक्षर किया गया है। साथ ही भारत फ्रांस के एक शहर मार्सिले पे अपना दूतावास भी खोलेगा और फ्रांस जो है यूपीआई का प्रयोग करेगा। अब यूपीआई के प्रयोग की शुरुआत जो है एल्फिल टावर पर प्रारंभ कर दी गई है। एल्फिल टावर पर जो भी बुकिंग्स वगैरह होंगी वहां पे यूपीआई के माध्यम से भी बुकिंग की जा सकती हैं। भारतीय टूरिस्ट जो है मोबाइल ऐप के जरिए अपना भुगतान कर पाएंगे, यूपीआई का काम कर पाएंगे। तो अब यूपीआई को भी भारत सरकार प्रमोट कर रही है। वैसे एक सबसे दुखद घटना यह है कि पेटीएम चला गया। पेटीएम ने यूपीआई की दिशा में बहुत क्रांति लेकर के आया था, बहुत ज्यादा लोग पेटीएम का यूज करते थे, लेकिन 29 फरवरी के बाद पेटीएम की सुविधाएं काफी हद तक रुक जाएंगी। मतलब सारी तो नहीं रुकेंगी, लेकिन बहुत सारी जो है सरकार की गाइडलाइन का, और मुझे लगता है कि काफी हद तक ये सही भी है, क्योंकि रेगुलेटरी बॉडी यदि ध्यान नहीं देंगी तो फिर आए दिन कोई भी घटना घट सकती है। तो यदि आरबीआई को लग रहा है तो कुछ समय बाद फिर सेवा बहाल हो जाएगी यदि सारी नियमितताएं सही रहेंगी, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो बाद में फिर क्या होता है कि अच्छा आरबीआई क्या कर रहा था, रेगुलेटरी बॉडी क्या कर रही थी, तो रेगुलेटरी बॉडी उस हिसाब से काम करती है। तो ये फ्रांस को लेकर के कई सारे पॉइंट थे जो मैंने आपको बता दिए, ये सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को? सभी लोगों को क्लियर है? current affairs का <clears throat> भारत फ्रांस से जुड़े हुए महत्वपूर्ण पॉइंट मैंने बता दिया। अब जैसे ही फ्रांस की यात्रा हुई चौदह तारीख को, चौदह जुलाई को, प्रधानमंत्री जी पंद्रह जुलाई को पहुंच गए संयुक्त अरब अमीरात, यूएई, यूएई पहुंच गए। यूएई के साथ भी हमारे संबंध बहुत बेहतर है और एक उच्च स्तरीय शिष्टमंडल के साथ पंद्रह जुलाई 2023 को यूएई की यात्रा पर भी पहुंचे, ठीक है। और यूएई के साथ ये पांचवी यात्रा थी, ठीक है। ऑफिशियल यात्रा देखें तो अबू धाबी में पहुंचे प्रधानमंत्री जी, और जो यहाँ के शासक हैं, ये आप जो देख रहे हैं इनका नाम है मोहम्मद बिन जावेद अल नहयान, ठीक है, मोहम्मद बिन जावेद अल नहयान। तो इनसे मुलाकात हुई और दोनों ने विभिन्न क्षेत्रों पर बातचीत की। फिनटेक के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, निवेश के क्षेत्र में, ऊर्जा के क्षेत्र में, सुरक्षा के क्षेत्र में, जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में, इन सभी क्षेत्रों में सहयोग को बढ़ाने पर विचार विमर्श शुरू किया गया दोनों के बीच में, ठीक है। भारत और यूएई के बीच में बैंकिंग और शिक्षा से जुड़े हुए तीन महत्वपूर्ण समझौतों पर साइन भी किए गए। किससे किससे? बैंकिंग और शिक्षा के क्षेत्र पर, बैंकिंग एंड शिक्षा, ठीक है, इस क्षेत्र पर भी एक दूसरे के साथ कई महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। स्थानीय मुद्रा के लेन देन पर भी समझौते किए गए, ठीक है। रुपया और दिरहम के उपयोग को लेकर के भी दोनों ने आपस में समझौता किया। एक दूसरे की भुगतान प्रणाली, एक दूसरे की संदेश प्रणालियों को आपस में जोड़ने की बात की, ठीक है। अब देखिए यहां पर एक जो हमारे देश का केंद्रीय bank है भारतीय रिजर्व bank, और संयुक्त अरब अमीरात का जो केंद्रीय bank है सेंट्रल bank, दोनों के बीच में स्थानीय मुद्रा निपटान को लेकर के भी एक समझौता किया गया है। यूपीआई की बात संयुक्त अरब अमीरात के साथ भी की गई है। यहां पर यूपीआई को जल्द ही जो है, वैसे जैसे हमारे यहाँ पे यूपीआई है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, वैसे ही वहां पे आईपीपी है, है ना, इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म है। तो दोनों का एकीकरण करने का समझौता हुआ कि यूपीआई और आईपीपी को आपस में जोड़ देंगे, ठीक है। यूपीआई प्लस आईपीपी दोनों को आपस में जोड़ने की बात की, तो ये भी एक समझौता किया गया है दोनों के द्वारा। शिक्षा के क्षेत्र में भी बात हुई है कि संयुक्त अरब अमीरात के परिसर पे आईआईटी दिल्ली का एक जो है वो खोला जाएगा, मतलब एक परिसर खोला जाएगा। तो यूएई में आईआईटी दिल्ली के द्वारा अपनी एक ब्रांच वहां पर ओपन की जा रही है, एक परिसर वहां पे ओपन किया जा रहा है और वहां पर कई सारी जो है वहां पे डिग्रियां बच्चे कर पाएंगे, वहां पे लोग कर पाएंगे जो वहां से जुड़े हुए हैं। तो आईआईटी दिल्ली अपना जो है एक परिसर वहां पे स्टैब्लिश कर रहा है। साथ ही जो है भारत और यूएई के बीच में जो व्यापार है उस व्यापार को और बढ़ाने की बात हो रही है। द्विपक्षीय व्यापार को 100 अरब डॉलर तक ले जाने की बात हो रही है। लक्ष्य रखा है कि हम द्विपक्षीय व्यापार को 100 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। अभी टोटल व्यापार हमारा 85 बिलियन डॉलर है, अब हमें उसको 100 बिलियन डॉलर के आसपास ले जाना है दोनों देशों को, ठीक है। और अभी जो स्थिति है, यूएई भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है, है ना। भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार कौन है? यूएई। और सबसे ज्यादा आयात करने वाले बात करें तो जो है यहां पर एक तो पहली बात ये चौथा सबसे बड़ा निवेशक है, भारत में इन्वेस्ट भी करता है, और दूसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य बन चुका है। हम यहां पे बड़े स्तर पर निर्यात कर रहे हैं, अमेरिका में निर्यात करते हैं और उसके बाद जो है यूएई का नंबर है। तो यूएई के भारत के साथ व्यापारिक संबंध दिन ब दिन बहुत अच्छे होते जा रहे हैं, बहुत बढ़िया होते जा रहे हैं। आपको पता है कि अभी यूएई में सीओपी 28 भी हुई थी और भारत जो है जी ट्वेंटी एट की, जी ट्वेंटी की हम अध्यक्षता कर रहे थे, सीओपी 28 की यूएई अध्यक्षता कर रहा था। तो ऐसे में वैश्विक भूमिकाओं को भी देखा ही देखता है कि भैया यूएई का भी कद बढ़ रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे और भारत का कद भी बढ़ रहा है, तो दोनों देश आपस में एक दूसरे को लेकर के चल रहे हैं। अभी एक नया क्वाड भी बनाया गया है, उसमें भारत और यूएई दोनों हैं, आई टू you to जिसको कहते हैं हम लोग। तो विभिन्न मंचों पर हम एक दूसरे के साथ साझा कर रहे हैं और हमारे खुद के द्विपक्षीय संबंध भी बेस्ट हैं। तो एक तो भारत की यूएई यात्रा, ये भी आपको ध्यान रखना है, प्रधानमंत्री जी के द्वारा हुई और विभिन्न मुद्दों पर बातचीत हुई। अब देखिए अगला जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी बहुत फैक्ट आएंगे आपके। एक <clears throat> एक आपकी बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी रिपोर्ट आपकी जारी हुई है। ये वैसे हो सकता है मैं पहले भी बता दिया हूं आपको, बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी रिपोर्ट रिपोर्ट 2023 एक आपकी रिपोर्ट जारी हुई है, बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी रिपोर्ट 2023, ठीक है। किसने जारी की है? केंद्रीय मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला जी के द्वारा द्वारा जारी की गई। किसके द्वारा? श्री पुरुषोत्तम रूपाला, श्री पुरुषोत्तम रूपाला जी के द्वारा जारी की गई है। किसके द्वारा? श्री पुरुषोत्तम रूपाला जी के द्वारा जारी की गई है, ठीक है। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री हैं आपके, ठीक है। और इन्होंने पशुपालन सांख्यिकी रिपोर्ट 2023 जारी की है। अब इस रिपोर्ट में कई सारे मुद्दों पे बात हुई, दूध पे, अंडा पे, मांस पे, ऊन पे, कि इनका उत्पादन क्या रहा, दूध का उत्पादन कितना रहा। तो एक मैं यहाँ पे डेटा बता रहा हूं, अभी जो आपके एग्जाम होंगे उसमें डेटा पूछा जाएगा आप सभी से, ठीक है। तो अभी जो आपका यहाँ पे डेटा है 2022 का, एक तरीके से मान के चले कि 2022-23 में टोटल दुग्ध उत्पादन कितना रहा भारत में। 2000, यहाँ पे एक एक करके लिखते जाइएगा। पहले दूध की बात करते हैं, टोटल दुग्ध उत्पादन की बात करें, दुग्ध उत्पादन, टोटल दुग्ध उत्पादन की बात करें तो टोटल दुग्ध उत्पादन है दो सौ तीस दशमलव पांच आठ मिलियन टन। ये एक फैक्ट है, याद कर लीजिएगा, इससे क्वेश्चन बन सकता है आपका, पूछा जाएगा। नंबर एक पर रहा दुग्ध उत्पादन पर उत्तर प्रदेश, सबसे ज्यादा दूध का उत्पादन हुआ उत्तर प्रदेश में, यूपी नंबर एक रहा, ठीक है। तो दुग्ध उत्पादन में टोटल कितना है, तो भारत विश्व में अग्रणी देश है, नंबर एक देश है, हम सबसे ज्यादा दूध का उत्पादन करते हैं और सबसे ज्यादा दूध पी भी जाते हैं, ठीक है। तो एक दुग्ध उत्पादन को लेकर ये आप देख लीजिएगा। राजस्थान के बाद दूसरे नंबर पे, वो उत्तर प्रदेश के बाद दूसरे नंबर पे राजस्थान रहा, और तीसरे नंबर पे आपका मध्य प्रदेश, चौथे नंबर पे गुजरात और पांचवें नंबर पे आंध्र प्रदेश था। पहले नंबर पे उत्तर प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर गुजरात और फिर आंध्र प्रदेश, ठीक है। दूसरे नंबर पे है कुल अंडा उत्पादन, ये तो है कुल दुग्ध उत्पादन, ठीक है। फिर कुल अंडा उत्पादन, कुल दूध, कुल अंडा उत्पादन। यदि हम कुल अंडा उत्पादन की बात करें तो टोटल अंडा उत्पादन कितना हुआ, एक सौ अड़तीस दशमलव, एक सौ अड़तीस दशमलव तीन आठ बिलियन, एक सौ अड़तीस दशमलव तीन आठ बिलियन, ठीक है, इतना अंडा उत्पादन हुआ है आपका। तो दुग्ध उत्पादन आपका और ये अंडा उत्पादन हुआ। अंडा उत्पादन में सबसे अग्रणी देश है आपका कितना, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश नंबर एक पे है। आंध्र प्रदेश के बाद तमिलनाडु का नंबर आता है, फिर तेलंगाना है। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, ठीक है, सबसे ज्यादा अंडा, ठीक है। और सबसे अधिक अंडा की वृद्धि दर करने वाला राज्य आपका पश्चिम बंगाल था। कुल मांस उत्पादन की बात करें तो टोटल मांस उत्पादन जो हुआ है, कुल मांस उत्पादन की बात करें, कुल मांस, ठीक है, ये तो टोटल मान है, मांस है 9.77 मिलियन टन, ठीक है, 9.77 मिलियन टन इतना अनुमान है टोटल मांस उत्पादन का। क्लियर है सभी को, स्पष्ट है सभी लोगों को क्लियर है? तो ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। सबसे ज्यादा मांस उत्पादन में नंबर एक पे आपका कौन सा है? उत्तर प्रदेश। इसमें भी नंबर एक पे उत्तर प्रदेश है, ठीक है, नंबर एक पे उत्तर प्रदेश है। दूसरे नंबर पर आपका पश्चिम बंगाल है, फिर महाराष्ट्र है, फिर आपका पश्चिम बंगाल है और फिर आपका महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र, ठीक है, फिर आपका महाराष्ट्र है। कुल मांस उत्पादन सभी लोगों को क्लियर है, टोटल मांस उत्पादन में और टोटल अंडा उत्पादन में और टोटल आपका दूध उत्पादन में। दूध उत्पादन कितना है? 230 मिलियन टन उत्तर प्रदेश नंबर एक में, कुल अंडा उत्पादन 138 और आंध्र प्रदेश नंबर एक में, और मांस उत्पादन 9.77 मिलियन टन और उत्तर प्रदेश नंबर एक पे, ठीक है। उत्तर प्रदेश के बाद पश्चिम बंगाल का स्थान आता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। एक और देख लीजिएगा, कुल ऊन उत्पादन, कुल ऊन उत्पादन, यदि कुल ऊन उत्पादन की बात करें तो टोटल कुल ऊन उत्पादन हुआ है तैतीस दशमलव छह एक मिलियन किलोग्राम, मिलियन किलोग्राम ये टोटल कुल ऊन उत्पादन हुआ है। और यदि हम ऊन उत्पादन पे बोले कि नंबर एक पे कौन सा है तो नंबर एक पे राजस्थान है, फिर जम्मू कश्मीर है, राजस्थान और फिर जम्मू कश्मीर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सर्वाधिक ऊन उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? राजस्थान। टोटल तैतीस दशमलव छह एक मिलियन टन जो है ऊन उत्पादन पे भी ध्यान में रखना है। सर्वाधिक वृद्धि अलग है, देखो सब में सर्वाधिक वृद्धि वाला भी एक जो है डेटा है, कहिए तो मैं सर्वाधिक वृद्धि वाला भी आपको बता दूं। देखो ऊन उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि दर वाला राज्य अरुणाचल प्रदेश है, ये तो टोटल है, टोटल में नंबर एक राजस्थान है, लेकिन सबसे ज्यादा वृद्धि कहां पे हुई है? सर्वाधिक वृद्धि में है आपका अरुणाचल प्रदेश। एक तो ये ध्यान रखिएगा, ये ऊन उत्पादन की बात कर रहे हैं। यदि हम मांस उत्पादन की बात करें तो मांस उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि हुई है सिक्किम में। एक डेटा ये भी पूछा जा सकता है, सर्वाधिक वृद्धि कहां पे हुई है? सिक्किम में। सर्वाधिक वृद्धि वाला आपका सिक्किम है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कुल मांस उत्पादन की बात करें, यदि हम अंडा उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि की बात करें तो अंडा उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि हुई है पश्चिम बंगाल में। सर्वाधिक वृद्धि कहां हुई है? पश्चिम बंगाल में। नंबर एक पे आंध्र प्रदेश है, सर्वाधिक वृद्धि पे नंबर एक में पश्चिम बंगाल है, ठीक है। बहुत तेजी से जहां पे काम किया गया हो, ध्यान दिया गया हो। और यदि हम सबसे ज्यादा बात करें कि भाई सबसे ज्यादा दूध उत्पादन की बात करें तो दूध उत्पादन जो है आपका जो है इसको लेकर के जो डेटा है आपका मैंने बताया टोटल आपका इतना दूध उत्पादन है। और इसमें जो सर्वाधिक जो वृद्धि हुई है, पहले तो आपका उत्तर प्रदेश ही है, इसमें उत्तर प्रदेश ही सर्वाधिक वृद्धि है और सबसे ज्यादा यहाँ पे दूध हुआ है, सबसे ज्यादा दूध को लेकर के काम हुआ है, ठीक है। तो ये आपके जो है डेटा है, ये चारों का डेटा अलग-अलग मैंने आपको बता दिया, ठीक है, चारों का डेटा आपका अलग-अलग बता दिया और ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इससे क्वेश्चन आपका निकल के आएगा। अब देखिए एक वर्ल्ड bank की रिपोर्ट आती है आपकी, वर्ल्ड bank के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई जिस रिपोर्ट का नाम है विश्व bank प्रवासन एवं विकास रिपोर्ट 2023। विश्व bank प्रवासन एंड विकास रिपोर्ट 2023, विश्व bank प्रवासन एंड विकास रिपोर्ट 2023, ठीक है, ये आपकी रिपोर्ट रही। और ये आपका है कि कहां पे कितना पैसा पहुंचा है ना, किस कंट्री में कौन सा पैसा पहुंचा। जैसे प्रवासी भारतीय रह रहे हैं, भारत के लोग जो है विदेशों में रह रहे हैं, तो वो कितना पैसा भेज रहे हैं। तो विश्व में सबसे ज्यादा पैसा भेजा भारतीयों ने, 125 अरब डॉलर भेजा भारत को, रेमिटेंस बोलते हैं इसको, 125 अरब डॉलर रेमिटेंस भारत को प्राप्त हुआ। सबसे ज्यादा पैसा भारत, भारत को भेजा गया, रेमिटेंस के मामले में भारत नंबर एक पे है, ठीक है। सबसे ज्यादा रेमिटेंस किसको आता है? भारत को, ठीक है। तो नंबर एक पे कौन सा है? भारत, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। इसके बाद आपका दूसरे नंबर पे मेक्सिको आता है, फिर आता है चीन, फिर इसके बाद फिलीपींस है, फिर मिस्र है, ठीक है। एक बार क्रम से मैं लिखवा देता हूं, नंबर एक पे तो भारत है, फिर आपका मेक्सिको है नंबर दो पे, नंबर तीन पे चीन है, नंबर एक पे भारत है, ठीक है। रिपोर्ट कौन सी? विश्व bank प्रवासन एंड विकास रिपोर्ट, ठीक है। नंबर एक पे भारत है, नंबर दो पे मेक्सिको है, नंबर तीन पे चीन है। टॉप थ्री भी पता रखेंगे तो भी काम हो जाएगा। नंबर चार पे फिलीपींस है और फिर मिस्र है, फिलीपींस और फिर है आपका नंबर पांच पे मिस्र। तो ये वर्ल्ड bank की एक रिपोर्ट है, विश्व bank प्रवासन एंड विकास रिपोर्ट 2023। इस रिपोर्ट को आपको ध्यान में रखना है, ये एक महत्वपूर्ण रिपोर्ट है, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, वर्ल्ड bank की रिपोर्ट के बाद अगली रिपोर्ट है आपकी, हाँ अगली रिपोर्ट है आपकी एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट। एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट, एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट ये कौन जारी करता है? यूएनडीपी। यूएनडीपी के द्वारा जारी की गई, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा इसको जारी किया गया। एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट आपकी जारी की गई और इस रिपोर्ट का शीर्षक आप देखिए, making our future new direction for human development in Asia and Pacific क्षेत्र में, ठीक है। तो एशिया और प्रशांत क्षेत्र में जो है, आ, जो है, आ, विकास और मानव विकास को लेकर के नए जो है आयाम, नए डायरेक्शंस क्या हो सकते हैं, इसको लेकर के रिपोर्ट जारी की गई। और इस रिपोर्ट के अंतर्गत भारत में प्रति व्यक्ति आय बहुत तेज दर्ज की गई, सबसे ज्यादा प्रति व्यक्ति आय दर्ज की गई है तो भारत में की गई इस रीजन में, ठीक है। बहुत तेजी से भारत की प्रति व्यक्ति आय दर्ज हुई है। 2000 सन 2000 से 2022 के बीच में, सन 2000 में से लेकर 2022 के बीच में सबसे ज्यादा यदि पर कैपिटा इनकम किसी की बढ़ी है इस क्षेत्र में तो भारतीयों की बढ़ी है। 442 डॉलर जहां पे हमारी हुआ करती थी, अब जाकर के हमारी औसत प्रति व्यक्ति आय कितनी हो चुकी है, 2389 डॉलर। ये आप सोच सकते हैं एक जो है अच्छा फीचर है। और देश की अर्थव्यवस्था भी 2000 सन 2000 से अब तक में तो बहुत परिवर्तन आए हैं। तो सबसे तेजी से प्रति व्यक्ति आय कहां बढ़ी है, भारतीयों की, ठीक है। और बड़ी संख्या में भारत में लोग जो है गरीबी रेखा से ऊपर उठे हैं और इनका रहन सहन का स्तर भी सुधरा है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है बात है। निर्धनता का अनुपात कम हुआ है, जहां निर्धनता सन 2004 में 40% थी, आज वो निर्धनता 2019 में घट करके 10% रह गई है। तो निर्धनता बहुत तेजी से कम हुई है, पर कैपिटा इनकम बहुत तेजी से बढ़ा है और इस हिसाब से भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ा है, ठीक है। तो हमारे देश का जो बहुआयामी निर्धनता सूचकांक है वो भी आपका 25% से घट के 15% रह गया है। तो निर्धनता के आधार पर भी भारत बहुत ही तेजी से अपने आप को बेहतर करता हुआ चला जा रहा है। एशिया प्रशांत क्षेत्र पे विकास हमने बहुत तेजी से किया है, तो ये आपको ध्यान रखिएगा। एशिया प्रशांत क्षेत्र में मानव विकास को लेकर के आपकी ये रिपोर्ट आती है। भारत की स्थिति पहले से बेहतर हुई है और ये यूएनडीपी के द्वारा जारी किया गया, ठीक है। तो एक आपका ये हो गया मानव विकास सूचकांक यूनिट यूएनडीपी के द्वारा। एक वर्ल्ड bank के द्वारा मैंने आपको बताया कि वर्ल्ड bank ने प्रवासी प्रवासन एंड विकास रिपोर्ट में भारत नंबर एक में अग्रणी देश है, 125 अरब डॉलर के साथ सबसे ज्यादा रेमिटेंस आपको भारतीयों को भारतीयों के द्वारा भेजा जाता है। ये आपका जो है एक सेंसस था, एक डेटा था, है ना। बुनियादी पशु पशुपालन जनसांख्यिकी रिपोर्ट आपकी आई थी, श्री पुरुषोत्तम रूपाला जी के द्वारा जारी की गई थी। ये भारतीय प्रधानमंत्री की यूएई यात्रा है और भारतीय प्रधानमंत्री जी की फ्रांस यात्रा है। महत्वपूर्ण जितने भी सेगमेंट हो सकते हैं, इनसे जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं उसके बारे में हमारी चर्चा यहाँ पे विस्तार में डिटेल में हुई है, ठीक है। तो आप सभी लोग इसको ध्यान में रखेंगे और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है आपका आज का current affairs का टॉपिक था।